हेलो ख्रेंट्स स्वागत है आप सभी का आपका अपनी यूट्यूब चैनल जी मैटफर दोस्तों आज हम पढ़ेंगे समय दूरी और चाल में कि जब कोई रिलगाडी की सिकत सील ब्यक्ति को पार करें अब इसमें देखें दोस्तों क्या होता है कि इसमें इस प्रकार के केक् सब्सक्राइब और दूसरा क्या हिंता है कि हमारा क्या होता है यह से तरफ यह की तरफ होता है मतलब जब उनकी चाल क्या हो बेपरित हो चाल बेपरित होने का मतलब एक उसी दिशा में जा रहा है दूसरा उसके बेपरित दिशा में आ रहा है और पहले बाले में क्या बताया है कि इस में क्या होता है दोनों की चाल रेलगाडी की चाल प्लस उस व्यक्ति की चाल दोनों एक ही दिशा करना क्या है कि चालिस कीमी प्रतिगंट तो है चालिस कीमी प्रतिगंटा की's कि अपने ही दिशा में चार की मिप्रादिघंटा की यहां पर दिया वेन तो किटने समयरे अंपर करेंगे 48 गंटा की चाल से 300 मीटर लंबी रेलगारी अपने ही अपने ही दिशा में जिस दिशा में रेलगारी जा रही है usi भीसा में हमारा क्या हो रहा है सब्सक्राहिक कि हमारा जो रेलगारी है ऐ से सी कि तरह है तो यहां से जो ब्यक्ति है य Hence p की तरह सभढ़ रहा है लेकिन इसमें कहा है कि रेल गाड़े के चाल कितना है कि चालीस कियमी Πर गंटा और ब्यक्ति के च्याल कितना है जायरा कि कि इसमें कि दृत्षर थे आश्क कर और बी दो तरीके प्रहिंест बनते हैं पाला worm होता है कि जब दोनों की चाल एक ही दिशा में हो जब दोनों की चाल एक ही दिशा में होगी तो में क्या होता है कमी होता है तो व्यक्ति के साप्यक्ष में तो हमारा क्या है कि कितने समय से जा रहे तो ब्यक्ति के साफेक्ष जो रेलगाडी की चाल हो जाती है तो ब्यक्ति के साफेक्ष रेलगाडी की चाल कितनी हो जाती है कि जो रेलगाडी का चाल दिया गया है उसमें से ब्यक्ति के चाल को हम क्या कर देते हैं माइनस कर देते हैं यानि कि रेलगाडी की चाल माइनस ब्यक्ति की चाल अब यहां पर हम देख रहे हैं रेलगाडी की चाल कितना दिया गया है 40 दिया गया है माइनस चार यानिके यहां पर क्या है रेलगाडी की चाल 40 है और व्यक्तिकी चाल कि रिलगाड़ी की चाल माइनस ब्यक्ति की चाल यह क्या होगा जब दोनों की चाल एक ही दिशा में होगी तो दोनों की चाल आपस में क्या होगी सब्सक्राइब निकालने के लिए दोनों का चाल आपस में क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा लेकिन जब चाल बीपरित हो कि जब चाल बीपरित हो तो क्या होता है रिल गाड़ी के चाल में ब्यक्ति का चाल क्या होता है दोस्तों एड हो जाता है क्या हो जाएगा एड हो जाएगा कब जब दोनों की चाल क्या हो बीपरित दिशा में हो तो ब्यक्ति के सापेक्ष जो रिल गाड़ी की चाल होती है यह रिल गाड़ी की चाल में ब्यक्ति की चाल दोनों को क्या हो जाता तो यह हमारा क्या आजाएगा सापएक सिछाला जाएगा इसी तरीके से सवाल भी नीकालना यह तो हमार वारा यानि कि यह दोनों नियम है इस प्रकार के क्योश्टिन में दो तरीके के प्रश्णते हैं अब चलिए क्या करेंगे इसमें दिया है भी खाल झेल निकाल झेल निकाल मैं कि अल्गुए phys Sharla निकाइगे अब यह क्या है दोनों की चाल हम देखेंगे एक ही किसा में कि द्हसा में जब डोनों के द्धिसा सेम है तो हम क्या करेंगे चालीस माइनस चार केमी प्रति हावर हम माइनस करेंगे तो चालीस में से चार घटेगा कितना आएगा 36 किलो मीटर प्रति घंटा यह कितना आजाएगा 36 किलो मीटर प्रति हावर लेकिन एक चीज यहां पर दिक्रत हो रहा है हो रहा है कि यहां पर यह हमारा मीटर में दिया है और यहां पर जो हमारा स्विड है किलो मीटर पर हावर में दिया गया है अब किलो मीटर पर हावर को चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं मीटर पर सेकंड में क्योंकि यह हमारा चेंज बजाएगा मीटर पर सेकंड कितना अगया 10 मीटर पर सेकंड अब यहां पर क्या है थार्टी सिक्स आने के लिए दोफ को इसमें कोई अलग नहीं आएगा किलो मीटर को में अगर करेंगे एक किलोमीटर पराबरि कितना होता है एख हजार मीटर कितना सेकंड में हैं फश्र निखा पर सेकंड आगा नेकिन हमें निकालना कया है क्तने समय में पार कूल लेगी हमें यहां से निकालना है समय समय वराबर क्या होता है दूरी के वटे चाल कि डिस्टेंस अपॉन इस्विड क्या होता है डिस्टेंस अपॉन इस्विड क्या होता है डिस्टेंस अपॉन इस्विड तो यहां से हम निकालेंगे दूरी वटे चाल तो यहां पर क्या हो जाएग यहाँ दस से ढ़िवाइड कर देंगे तो समय हमारा कितना आ जाएगा 30 सेकेंड और यही हमारा क्या बनेगा एंसर बन जाएगा ठिक दस्तों के लिए दूसरा एक्जाम्पल लेते हैं और विच्छे समझ मैं आ जाएगा कि दोस्ता एक्जांपल देखते हैं दिया गया है कि एक रेल गाड़ी 150 मिटर लंबी है लंबाई उसका दिया गया है कितना 150 मिटर करें कि वह 54 किमी प्रति घंटे याने कि 54 किमी पर हावर की स्विट से चल रही है लेकिन अपने ब्यक्ति को वह कितने समय में पार कर लेगी वहाँ पर जो चाल की दिशाथी दोनों का ब्यक्ति के और गाड़ी की दोनों का सेम डायरेक्शन गाल लेकिन हाश्चा पर क्या रहें कि दोनों का क्या है जो क्या है। यह व म해도 प्रित है सँ ब्यक्त Conference ja अब रिल गाड़ी की साल हमारा कितना है?" और ब्यक्ति की रिल गाड़ा से में परति गंटा है?" कि अभी आपको पीछे बताया कि यदि दोनोंगों का ये क्या होगा ये मैं होगा तो दोनों क्या हो जाएगी आईंद हो जाएगी तो यहां से कि निकालेंगे साप्यक्ष चाल का मतलब क्या होता है दोनों के चाल को कम्मेंड करके तो साप्यक्ष चाल क्या होगा जब वीपृत रहेगा और वीपृत में हमने आपको लेकिन यहां से हम एक चीज देखेंगे दोस्तों कि रेलगाड़ी की लंबाई कितना करहा है 150 मीटर लेकिन यहां पर यह हमारा किसमें दिया है किलो मिटप्रति घंटा में यह तो हमारा मिटपरस्चेटन में होना चीकिए मिटपरस्चेकंड में कंवर्ड करने करेंगे हम क्या करेंगे साठ के गुड़े अब इसमें क्या करेंगे पांच के बटे 18 से गूड़ा करेंगे तो कितना यहीं आएगा अब क्या करेंगे के स्पचाइब तो हम जानते हैं समय वराबर फार्मूला क्या होता है distance upon speed, distance upon speed, दोरी बटे चाल, तो distance कितना है, दोरी कितना दिया गया है, 150 meter बटे, speed हमारा कितना आगया, 50 by 3, 50 कि बटे 3 आएगा, तो बटे कि बटा कहां चला जाएगा, उपर, तो 50 तिया, कट गया, कितना आजाएगा, 3 तिरिका, 9 second, यहाँ पर हमारा जो speed है, यह हमारा जो time है, time कितना आगया, 9 second, तो करना क्या है, दोस्तों, बस हमें यहीं देखना है, कि जो प्रस्ण में, उसका जो direction दिया गया है, वो क्या है, बिपरित है, कि उसी दिशा में है, अगर उसी दिशा में रहेगा, तो दोनों का चाल, हम माइन पंद आए है, तो चैनल को लाइक, सब्क्राइब और से अवस्चे करें, ठाइक दोस्तों, चैहिंग,